Affective interpersonal touch in close relationship, a cross cultural perspective. ये जो स्टडी के बारे में मैं बता रही हूँ, ये बहुत सारी कंट्रीज़ से उन्होंने डाटा इकट्ठा किया था। Interpersonal Touch बिहेवियर ये होता है कि आप दूसरे इंसान को किस तरह टच करते हैं। बच्चे को, बड़ा छोटे को करता है तो सर पे हाथ रखता है, दोस्त जो हैं वो गले मिलते हैं, जो बहुत क्लोज रिश्ता है जैसे मियाँ बीवी का है उसमें एक और तरह का टच होता है। तो ये एक हर कल्चर में होता है और कल्चर्स में इनका फ़र्क भी है। लेकिन कोई स्टडी नहीं हुई थी जिसमें बहुत सारे कंट्रीज़ को लिया गया हो, बहुत सारे कल्चर को लिया गया हो और ये देखा गया हो कि इसमें कल्चरल वेरिएशन क्या है, यानी सकाफ़त और माशरे के हिसाब से उसमें क्या तनव्वो पाया जाता है इन अफेक्टिव टच में। अफेक्टिव टच का मतलब होता है मोहब्बत का टच, थप्पड़ वाला टच नहीं, अफेक्शन से ये लफ्ज़ है। और ये फैक्टर्स भी नहीं देखे गए कि क्या चीज़ें ये जो तनव्वो या वेरिएबिलिटी है इस पे असरअंदाज होती हैं, क्यों होता है ये तनव्वो। चौदह हज़ार इंडिविजुअल्स फोर्टी फाइव कंट्रीज से उन्होंने डाटा लिया और उनसे ये पूछा कि वो गले मिलते हैं, सहलाते हैं, प्यार करते हैं, चूमते हैं, गले लगाते हैं अपने मुख्तलिफ रिश्तों को, जिनमें लाइफ पार्टनर भी है, फ्रेंड्स भी हैं और सबसे छोटा बच्चा भी है, आपसे छोटा बच्चा भी है। तो ये उनसे पूछा गया स्टडी से पहले। उसके बाद ये देखा गया कि इंडिविजुअल लेवल फैक्टर्स क्या हैं, यानी सेक्स यानी मर्द या औरत, एज, पैरासिटिक हिस्ट्री यानी आपकी बीमारी तो नहीं कभी कोई आपको जैसे वायरस होता है इस तरह पैरासिटिक हिस्ट्री होती है, कंजर्वेटिज्म कि आप कितने कंजर्वेटिव हैं, कितने कदामत पसंद हैं, आप कितने रिलीजियस हैं, और आपका इंटरपर्सनल डिस्टेंस क्या है, कितनी दूर खड़े होकर लोग बात करते हैं और किसके साथ हम दूर खड़े होकर बात करते हैं करीब, क्योंकि ये बात हो रही है मोहब्बत के टच की, तो ये कुलीग्स के मामले में तो नहीं होगा, फ्रेंड्स और रिश्तेदार इन दो पे अप्लाई होता है। इसमें कल्चरल लेवल फैक्टर्स भी देखे गए, रीजनल टेम्परेचर क्या है, गर्म मुल्क है ठंडा मुल्क है, वहाँ पे बीमारी या पैरासाइट का कितना स्ट्रेस पाया जाता है, उनके इलाके में कदामत पसंदी यानी कंजर्वेटिवनेस, ट्रेडिशनल जो एक चीज़ें होती हैं, पुराने सोच होती है वो कितनी है, कलेक्टिविज्म कितना है, कलेक्टिविज्म यानी वो कल्चर जो कि इज्तमाही होते हैं, एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, दीन की कितनी ज़्यादा दौर दौरा है और रिलीजोसिटी कितनी है, और इन सब से Interpersonal Touch जो है वो किस तरह से प्रिडिक्ट हो रहा है, यानी उसको किस तरह हम इन चीज़ों से रिलेट कर सकते हैं, क्या उस इन चीज़ों से Interpersonal Touch में कोई फ़र्क पड़ता है। रिजल्ट से ये पता चला।
कि जिन रिश्तों में मोहब्बत वाला हाथ लगाना या टच करना ज़्यादा है वो लाइफ पार्टनर और बच्चों के साथ है, और इसकी जो डाइवर्सिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है गर्म मुल्कों में, कदामत पसंद यानी कंजर्वेटिव कंट्रीज़ एंड कल्चर्स में और रिलीजियस कंट्रीज़ में, यानी उनमें काफ़ी अंदर वेराइटी है, और यंग लोगों में, फीमेल्स में और आज़ाद ख्याल लोगों में, यानी इन मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों में ये Interpersonal Touch मुख्तलिफ हो सकता है। अब पहली दफ़ा ये हुआ है कि इस रिसर्च से ये फ़ायदा हुआ है कि एक ब्रॉड और मुझ जिसको हमने मुज्तमा किया है, इंटेग्रेटेड व्यू आया है, बेसिस क्या होती है, क्रॉस कल्चरल वेरिएबिलिटी जो है अफेक्टिव टच में, उस सबको इकट्ठा कर दिया गया है। ये दुनिया के नक्शे पे मैंने सिर्फ एक डायग्राम इस रिसर्च से लिया है, ये स्टडी पब्लिश हुई है और इसके रिसर्चर्स में हम भी शामिल थे। तो अफेक्टिव टच इसको देखना पड़ता है बड़े गौर से, मैंने इसकी रेफरेंस आगे दी हुई है, ये इंटरनेट पे मिल जाएगा। आप ये दुनिया के नक्शे पे नीला, हल्का नीला जो है वो बता रहा है अफेक्टिव टच कितना पाया जाता है, और आप देखें कुछ जगहों पे ज़्यादा पाया जाता है। अफेक्टिव टच की डिग्री क्या है, यानी कितना है और वो किस हद तक है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग रिसर्च है और ये बड़े अच्छे एक जर्नल में पब्लिश हुई है। इसमें ग्रीन से जो नाम आपको नज़र आ रहे हैं वो आपके अपने पाकिस्तानी रिसर्चर हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी।